So hey guys welcome back to the channel this is Farhan Afzal देख रहे हो कुछ चटकीले कलर का दिख रहा है। ये है TVS की Ntorq XT भाई ये स्पेशल एडिशन है। इसमें कोई अलग सेगमेंट नहीं आता, बस यही एक अलग सेगमेंट ही है। ये स्कूटी में जो सबसे शानदार और अट्रैक्टिव बात है, बोला जाता है कि TVS ने इसका कस्टमाइजेशन डिस्प्ले का बहुत शानदार किया है। इसके ग्राफिक्स काफ़ी अट्रैक्टिव भाई वहाँ से देखोगे ना, अगर कम से कम 300 मीटर से भी देखोगे ना, ये बाइक अलग ही चमकेगी, ये स्कूटी अलग ही चमकेगी। तो आज मैं इसका रिव्यू करने वाला हूँ, ये स्कूटर में कुछ अलग बात है। तो चलिए देखते हैं न्यू टेक्नोलॉजी से लैश इस स्कूटी में क्या शानदार चीज़ें हैं। सो गाइज़ सबसे पहले मैं इसके वॉक अराउंड में आपको फ्रंट प्रोफ़ाइल से स्टार्ट करना चाहता था, पर मैं सबसे पहले चाहता हूँ कि आप इस पूरे स्कूटी को देख लो। कितना शानदार चमक रहा ना भाई साहब। मतलब हर तरफ़ TVS ने कहीं जगह नहीं छोड़ा स्टिकरिंग के लिए। जहाँ मौका मिला वहाँ उन्होंने स्टिकरिंग की है, वहाँ पे इन्होंने ग्राफिक्स यूज किया है। सबसे पहले आप देखेंगे तो यहाँ पर स्मार्ट एक्स कनेक्ट का बैजिंग है, यहाँ पर इंडिया का भाई झंडा है। इसके अलावा यहाँ पे हैलोजन टर्न इंडिकेटर्स हैं, नीचे यहाँ पे TVS की बैजिंग है, यहाँ पे इंटेलिगो है। इंटेलिगो क्या होता है ये मैं आपको थोड़ी देर बाद बताऊंगा। यहाँ पर Ntorq Neon कलर में लिखा हुआ है, Neon की ग्राफिक्स एंड ऑल है। यहाँ पर यहाँ पर देखेंगे तो दो शानदार डीआरएल है जो काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लग रहे हैं। यहाँ पर एलईडी हेडलाइट है, ये है अपर बीम लोअर बीम। इसके अलावा अगर मैं यहाँ पे देखूँ तो यहाँ पर भी Neon और ब्लैक का कॉम्बिनेशन के साथ जो सामने का मिडगार्ड है वो शानदार लग रहा है। यहाँ पर आर टी एफ आई भाई, ये भी अपाचे की तरह racing tune F I engine के साथ है, रेसिंग ट्यून्ड। यहाँ पर अगर मैं फ्रंट प्रोफाइल में बात करूँ नीचे की तरफ तो यहाँ पर जो ब्रेकिंग दी गई है वो कॉम्बी ब्रेक सिस्टम है। आगे जो है 220 mm का प्लेट है और पीछे जो है वो ड्रम ब्रेक रहता है। इसके अलावा यहाँ पर अगर मैं इसको दिखाऊं कि आपका एलो व्हील, तो ये भाई सारे जितने भी पीछे के Ntorq है सबसे अलग डिजाइन वाले एलॉय के साथ आया है। इसका जो साइज है फ्रंट टायर का वो 100 बाई 80 और 12, 12 इंचेस के सेक्शंस का है। थोड़ा सा इधर घूम जाते हैं तो आप अगर देखेंगे तो यहाँ पर काफ़ी स्पेस है बैठने के लिए, शानदार चीज़ है। कीज को निकाल कर देख लेते हैं। भाई कीज तो वही पुराने हैं, लेकिन हाँ ये मैं बोल सकता हूँ कि अच्छे लग रहे हैं, कुछ ऐसा कुछ डिफेक्ट नहीं है। यहाँ पर भी देखिएगा तो XT का बैजिंग है और यहाँ पर बताया गया कि वॉइस असिस्टेंट भी है। अगर आप लॉन्ग प्रेस कीजिएगा बटन को तो वॉइस असिस्टेंट जो है वो एक्टिवेट हो जाएगा। कितनी शानदार बात है। चलिए बाइक को ऑन करते हैं। यहाँ पर देखते हैं सबसे पहले स्टार्ट करके कि ये डिस्प्ले, ये शानदार चीज़ है। देखिए इतना ज़्यादा धूप है फिर भी ये जो डिस्प्ले है ये काफ़ी ज़्यादा विजिबल है। यहाँ पर हेलमेट की जो साइन है एंड ऑल एंड ऑडोमीटर है, ट्रिप है, यहाँ पर फ्यूल गेज है, फ्यूल का इंडिकेटर बताएगा, यहाँ पर स्पीडो है, स्पीड है। और इसके अलावा कि अगर आप देखेंगे तो ट्रिप ए ट्रिप बी के अलावा टाइमर आप सेट कर सकते हैं, लैप अपना दिखा सकते हैं, जीरो टू सिक्सटी कितने में गए हैं वो दिखा सकते हैं।
देखिए टॉप स्पीड 91 दिखा रहा है, हालांकि मैंने 93 अचीव किया था। यहाँ पर आपको टाइमर भी दिखा रहा है कि एक मिनट उन्नीस सेकंड में आप 91 अचीव कर चुके हो ऑलरेडी। यहाँ पर देखिएगा तो बैटरी वोल्टेज दिया दिया गया है जो काफ़ी विजिबल है। यहाँ पर देखिए राइड स्टार्ट, लास्ट लैप कितना का किया आपने, यहाँ पर बेस्ट लैप दिखाएगा आपको। यहाँ पर स्ट्रीट मोड ओपन हो गया जो थोड़ा कम पावरफुल है। यहाँ पर देखिएगा तो इको में आप कितना चलाते हो और पावर में कितना परसेंट चलाते हो बाइक, वो दिखाया गया है। इसके अलावा डेट यहाँ पर दिया गया है। यहाँ पर स्पोर्ट्स मोड हो गया, स्पोर्ट्स मोड में भी सेम है, राइडिंग कितने देर से आप कर रहे हो वो बताएगा। क्या शानदार फीचर्स है यार, क्या शानदार फीचर्स है। यहाँ पे डेट, टाइम, मंथ, आपको सेकंड सब दिख रहा है। यहाँ पर आरपीएम के लिए एक अलग सा शानदार सा एक तरह से समझिए कि इसको थीम बोल सकते हो, वो लगाया गया है। इसके अलावा जो कंसोल मीटर में ये काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है। जैसे कि अगर आप डिलीवरी पार्टनर हो, अगर डिलीवरी पार्टनर तो कितना आपने ऑर्डर डिलीवर किया वो शो करेगा आपको, बर्थडे विश करने वाली है, आपका प्रोफाइल पिक्चर यहाँ पर लग जाएगा। तो भाई ये मैं बोल सकता हूँ ये Future की स्कूटी है, अभी की नहीं है, थोड़ी जल्दी आ गई। इसके अलावा अगर आप यहाँ पर ये देखेंगे तो ये काफ़ी ब्रॉडर है। देखिए इस पार्ट को तो थोड़ा संभाल के रखिएगा क्योंकि अपाची और TVS सारे में ये नीचे आ जाता है, तो इसको ऊपर डालने का आदत डाल लो। इसके अलावा जो ये बैक मिरर है, बैक मिरर है, ये काफ़ी स्टेबल है। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ कि बटन्स की क्वालिटी क्या है तो यहाँ पर भी फेक कार्बन है भाई, है ये प्लास्टिक यानी फाइबर है, लेकिन इसके ऊपर जो पैटर्न है वो फाइब कार्बन का लगाया गया है। यहाँ पर आपको लो बीम हाई बीम दिया गया है, यहाँ पर इंडिकेटर शिफ्टर दिया गया है, यहाँ पर आपको बटन दिया गया है जिससे आप वॉइस कमांड दे सकते हो इस जगह पे, ठीक है। इसके अलावा हॉर्न सुन लेते हैं कि इस स्कूटी का हॉर्न कैसा है। शानदार, शानदार है स्कूटी का। यहाँ पर इंटेलिगो आप ऑन कर सकते हो, ऑफ कर सकते हो, ठीक है। अब इंटेलिगो क्या होता है, जैसे आप बड़े शहर में रहते हो, काफ़ी ज़्यादा ट्रैफिक रहता है, तो क्योंकि आपका फ्यूल बचना चाहिए, उसके अलावा जैसे बैटरी 60 डिग्री के ऊपर टेम्परेचर चला जाता है तो इंजन अपने आप ऑफ हो जाता है, ठीक है। ट्रैफिक में ये 6 से 7 सेकंड मैक्सिमम में ये ऑटोमेटिक बंद हो जाता है, उसके बाद आपको स्टार्ट करने की दोबारा जरूरत नहीं होती, बस क्लच चिप के आप एक्सीलेटर लीजिएगा, बाइक स्कूटी स्टार्ट हो जाएगी। और भाई जो मैं हमेशा से एक बाइक में वो चीज़ खोजता था, आज तक वो बाइक में नहीं मिल पाया मुझे। यहाँ पे इसमें हजार्ड लाइट दिया, मतलब रात में आप चलोगे तो क्या सुंदर लगेगा ये स्कूटी यार। देखो यहाँ पर आगे के दो इंडिकेटर्स जो हेलोजन वाले हैं वो आपको ब्लिंक कर रहे होंगे, इसके अलावा पीछे के जो दो इंडिकेटर्स है वो एक साथ ब्लिंक कर रहे हैं। यहाँ पे देखिएगा तो ये पावर स्टार्ट है, ठीक है। एक बार इसका थोड़ा सा हम ध्वनि सुन लेते हैं, यहाँ पर एग्जॉस्ट सुन लेते हैं कि कैसा है। काफी बेसी साउंड है, बेस का एकदम बेसी साउंड है, जबरदस्त, कोई कमी नहीं। यहाँ पर भी Neon, पूरा Neon एंड ब्लू से बनाया गया है। इसके अलावा यहाँ पर Ntorq ब्रांडिंग है, Ntorq की ब्रांडिंग है 125 एंड XT का लोगो है। यहाँ पर देखिएगा तो सीट भी काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी का है, एक तरह से लेवाइस तरह का लोगो लग रहा है भाई। Ntorq की ब्रांडिंग है और सीट का जो मतलब जो मटेरियल यूज़ किया गया वो शानदार है। सो, यहाँ पर अगर आप लेफ्ट साइड घुमाते हैं कीज को तो फुल फ्यूल फिलर ओपन हो जाता है। इसके अलावा मैं बता दूं कि जो इसकी फ्यूल कैपेसिटी है वो 5.8 लीटर की है, जो मुझे लगता है स्कूटी के हिसाब से काफ़ी सफिशियंट है। और अगर आप इसको राइट साइड ओपन करते हो तो ये ओपन हो जाएगा आपका सीट, और भाई जगह काफ़ी। सो गाइज यहाँ पर अगर देखेंगे तो अंडर सीट जो स्पेस है वो काफ़ी सफिशियंट है। इसमें हेलमेट के साथ सब्जियां वगैरह या कुछ भी लोकल चीज़ जो आप लेकर जा सकते हो। हाँ, अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो आपको यूएसबी कनेक्टिंग भी दिया गया है, लेकिन यहाँ पर साफ साफ लिख दिया कि जब इंजन ऑफ हो तो प्लीज़ मत चार्ज कीजिएगा भाई, आप लोगों को भी यही सजेशन है। सो, अगर मैं इंजन की बात करूँ तो मैं पहले सबसे पहले बता दूँ कि ये जो स्कूटी है वो है ना एक टॉर्की नेचर की स्कूटी है। तो 10.5 एनएम मीटर टू टॉर्क है, उसके साथ साथ जो पावर है 9.4 पीएस का है। सो, अब थोड़ा सा बैक प्रोफाइल की तरफ आते हैं। यहाँ पर अगर मैं बैकलाइट की बात करूँ तो मैं उसको ओपन ही करके दिखा देता हूँ कि बैकलाइट पीछे से कैसे शो करती है। देखिए ये इंडिकेटर्स है जो कि हेलोजन है और बैकलाइट सुपर्ब लग रही है, एलईडी है। और जो सारी डिज़ाइन दी गई है, जैसे आगे में जैसा डिज़ाइन दिया गया है डीआरएल्स का, वैसे पीछे दिया गया, थोड़ा सा मोटा है डिज़ाइन, लेकिन ये पैटर्न, ये पैटर्न इसको शानदार बनाता था। So guys all over video तो मैंने आपको बता दी, और क्योंकि आप जानते हो भाई इसका नाम ही है Ntorq XT, यानी एक्स्ट्रा टेक्नोलॉजी, extraa Tech है भाई, इसमें एक्स्ट्रा है टेक्नोलॉजी। और अगर मैं बोलोगे कि भाई कंपैरिजन करो तो भाई किस स्कूटी के साथ कंपैरिजन करे आदमी समझ नहीं आ रहा है। क्यों? क्योंकि अगर इस सेगमेंट की कोई भी स्कूटी मैं ले लूँ, अगर एक्टिवा ले लेता हूँ तो एक्टिवा भाई वो टेक्नोलॉजीज नहीं है। एक्टिवा मैं मानता हूँ 125 सीसी की अच्छी स्कूटर है, लेकिन उसमें वो टेक्नोलॉजीज नहीं है, वो डैशबोर्ड नहीं है, ठीक है, वो ग्राफिक्स नहीं लाया है इस एक्टिवा में। हालांकि एक्टिवा अभी न्यू लॉन्च करेगी तो फिर उससे मैं देखता हूँ कि इससे कंपैरिजन हो सकता है कि नहीं। इसके अलावा भाई जुपिटर से इसको कंपैरिजन नहीं कर सकते, जुपिटर एक सोबर स्कूटी है। एप्रिलिया से नहीं कर सकते क्योंकि उसका दाम बहुत ज़्यादा है, प्लस उसमें भी ऐसा डैशबोर्ड शानदार नहीं है। तो ऑल ओवर मैं बोलता हूँ कि अगर आपको टेक्नोलॉजी यानी फुल फ्यूचरिस्टिक स्कूटी चाहिए तो आप इसके साथ जा सकते हो। थोड़ी अट्रैक्टिव स्कूटी चाहिए आप इसके साथ जा सकते हो। थोड़ा सा ज़्यादा इसका प्राइस है, प्राइसिंग जो है इसका ऑन रोड झारखंड में एक लाख बत्तीस हज़ार यानी one lakh thirty two thousand eight hundred seventy rupees है। पूरा का पूरा डिसीजन है मैं आप पे छोड़ता हूँ, मेरा काम है आपको बताना कि आप किस तरफ जाओगे। तो thank you so much, आप ज़रूर बताना वीडियो कैसा लगा एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। और अगर चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करो, और जो पुराने व्यूअर्स हैं आप शेयर कर दो, लाइक कर दो, कमेंट कर दो। Thank you so much.